नया सम वापस रेक्टिफिकेशन का वापस बनाएंगे सस्पेंस अकाउंट, ताकि प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो पाए। और अच्छे से प्रैक्टिस तुम भी करो, मैं भी करूं, साथ साथ करते हैं, क्योंकि नोटबुक में लिखोगे तो ही समझ में आएगा। रेक्टिफिकेशन के लिए right entry, wrong entry and rectified बनानी ही पड़ेगी। फॉर्मेट बनाओ तो बहुत ज्यादा अच्छा है। See, bought goods from Hari 500 recorded in the sales book, but Hari's account is correctly credited. अब ये क्या हुआ देखते हैं। पहले तो bought good from Hari होनी चाहिए थी क्या entry, purchases account debit to Hari account, ठीक है। कितना होना चाहिए था, 500, 500। नाउ वो बोल रहे सेल्स बुक में हमने डाल दिया, सेल्स बुक का मतलब हो गया हरी टू सेल, बट कह रहे साथ साथ हरी को करेक्ट क्रेडिट किया है। इसका क्लियर मतलब है सेल्स भी क्रेडिट हुआ है और हरी भी क्रेडिट हुआ है। अजम्पशन मत मारो, अगेन दिमाग में अजम्पशन मत चलाओ, जो उन्होंने बोला है उतने पे ही हम रखेंगे अपने दिमाग को कि उन्होंने क्या बोला, सेल्स बुक में चली गई मतलब सेल्स क्रेडिट तो हुआ ही है, ठीक है। हरी को होना चाहिए था डेबिट अगर सेल्स बुक में जाती तो, लेकिन वो बोल रहे हैं कि हरी क्रेडिट हुआ है तो ये क्रेडिट ही हुआ है, ये एंट्री हुई है। अगर अगेन अजम्पशन नहीं मारनी है कि ऊपर कुछ नहीं है, ऐसा तो नहीं हो सकता, जनरल एंट्री है, नहीं, ये सब चीजें नहीं सोचना है। चलो हरी तो करेक्ट है क्रेडिट में, करेक्ट। रॉन्ग क्या है, परचेज रॉन्ग है, सेल्स रॉन्ग है, सॉरी परचेज राइट है, सेल्स रॉन्ग है, है ना। Right on right side, wrong on other side, मतलब यहाँ पे क्या होगा, परचेज तो डेबिट होगा ही होगा क्योंकि वो राइट है, उसको सही रखना है हमें। Purchase account debit and sales को भी हमें डेबिट करना पड़ेगा टू मेक इट करेक्ट, है ना। नीचे क्या कुछ नहीं है तो सस्पेंस अकाउंट, तो ये सस्पेंस में जाएगा, कितना, 500, 500 एंड दिस इज 1000, ठीक है ना, बहुत इजी है। चलो next, sales of good to Ram 2100 is credited to him as 1200, ठीक है, क्रेडिटेड टू हिम, हिम उसके अकाउंट में, बाकी कुछ नहीं। चलो सेकेंड वाला देखते हैं, sales of good to Ram, पहले तो हम एंट्री होनी चाहिए थी राम टू सेल्स, कितनी, 2100, 2100। हुआ क्या यहाँ पे, हुआ राम का again sales of goods to Ram 2100 is credited to him 1200, मतलब सेल्स तो क्रेडिट हुई हुई है लेकिन साथ में राम को भी क्रेडिट कर दिया गया है 1200 से। ये 2100, ये 1200, समझ में आ रहा है? सेल तो क्रेडिट हुई हुई है, राम को गलती से क्रेडिट कर दिया है 1200 से, होना चाहिए था डेबिट 2100। तो क्या करें, राम को डेबिट करते हैं पहले तो, जो होना चाहिए था कितने से, 2100 से डेबिट, और वापस डेबिट करना पड़ेगा 1200 से उसको करेक्ट करने के लिए, यानी कि राम अकाउंट को हमें डेबिट करना पड़ेगा 3300 से। ये चीज समझ में आई कैसे? 2100 जो उनका करेक्ट अमाउंट था वो, जो रॉन्ग था उसको भी प्लस करना है to suspense account, so that is 3300। समझ आया? चलो नेक्स्ट ट्रांजैक्शन देखते हैं, कौन सी है next transaction. Next transaction, sale of old furniture for rupees 3000 was entered in the sales book. कभी भी फर्नीचर या एसेट कोई भी सेल करते हैं तो सेल्स बुक में नहीं लिखते उसे, उसे कैसे लिखेंगे? See, sale of old furniture for rupees 3000, तो आना चाहिए था यहाँ पे कैश आया due to furniture, cash account debit to furniture, furniture account से आया है वो, कितना? 3000 रुपीज। पर हमने क्या किया गलती से, हमने गलती से सेल्स में डाल दिया है, entered in sales book. Book का मतलब होता है पूरी एंट्री चेंज, तो सेल्स बुक के अंदर अगेन टू सेल्स होगा हमारा, यहाँ पे सेल्स अकाउंट में चला गया होगा, ऊपर जो भी लिखा हुआ है, जो भी ट्रांजैक्शन है, तो हमारा ये 3000 रुपीज आ गया, यानी कि कैश वाली ट्रांजैक्शन तो बेसिकली रही होगी सेल ऑफ ओल्ड। अब यहाँ पे मे बी हो सकता है ऐसा कि कोई क्रेडिटर है, सॉरी ये डेटर है जिससे पैसा हमें लेना है, तो यहाँ पे डेटर, यहाँ भी डेटर हो सकता है, कैश की जगह डेटर। तो डेबिट वाला करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, डेबिट में 3000 3000, only difference is this one, furniture cash, furniture and sales, sorry. Then furniture credit में है, सेल्स क्रेडिट में है, right on right side, wrong on other side, ये रॉन्ग है सेल्स, तो हम क्या लिखेंगे? Sales account debit to furniture account, furniture account, so that is 3000 3000, this is 3000 3000. Now next entry, fourth one, goods costing 1000 withdrawal by the proprietor for personal use were credited to sales account as 1400. अब होना चाहिए था क्या? गुड्स कभी भी प्रोप्राइटर अपने लिए यूज करता है तो आ जाता है drawings account debit to purchases account. Drawing हो रहा है गुड्स से, कितने का? 1100 1100। नाउ इसने क्या बोला? Withdrawal by proprietor for personal use was credited to sales account 1400, मतलब इसकी जगह सेल्स हो गया, ऊपर बिल्कुल करेक्ट है, ड्राइंग के बारे में कुछ नहीं बोला है तो उसको दिमाग में नहीं लिखना है, वो सेम ही है, ड्राइंग्स करेक्ट है। क्रेडिटेड टू सेल्स अकाउंट, गलती से सेल्स अकाउंट में क्रेडिट हो गया है कितने से? 1400 से। अकाउंट अमाउंट दोनों गलत है, अकाउंट अमाउंट दोनों गलत है। अब क्या करें? पहले अकाउंट एरर को खत्म करेंगे, right on right side, wrong on other side. See sales account हमारा चला जाएगा डेबिट, टू परचेजेस क्रेडिट में चला जाएगा। सेल्स में अपना अमाउंट कितना, 1400, परचेजेस में कितना, 1100, जो बचा हुआ है वो सस्पेंस अकाउंट, तो वो चला जाएगा 300 सस्पेंस अकाउंट में। इजी है, दिक्कत नहीं है। हाँ, तो right on right side, wrong on other side, उसी बेसिस पे ही हमने किया ये एंट्री। चलो लास्ट एंट्री करते हैं एक और, उसके बाद बनाएंगे suspense account. Last entry, paid rent rupees 2000 to landlord Gopal was debited to him. Again landlord है गोपाल, उनको हमने, अ, दिया है रेंट 2000, लेकिन हमने उनके अकाउंट में 1600 कर दिए हैं डेबिट। हमें क्या करना था, हम कभी भी रेंट दें तो हमेशा हमारी एंट्री होती है rent account debit to cash, जो भी आप पेमेंट कर रहे हो कैश से, चेक से, जैसे भी दे रहे हो, वो 2000, 2000। लेकिन जो हमारा लैंडलॉर्ड है, हमने गलती से उसे डेबिट कर दिया है, हमने लिख दिया है गोपाल अकाउंट डेबिट, रेंट की जगह गोपाल, और दैट टू साथ में एक और मिस्टेक की है, क्या, अकाउंट के साथ अमाउंट की भी एरर की है, किसमें, गोपाल में ही। गलती से कैश वाले में मत डाल देना कि यहाँ भी 1600 होगा, नहीं, यहाँ पे तो 2000 ही है। दूसरे अकाउंट के बारे में कुछ बोला नहीं है ना, तो वहां गलती नहीं है, अजम्पशन नहीं करनी है, मैं बार बार बोल रही हूँ अजम्पशन नहीं करनी है, तो अजम्पशन नहीं लेनी है। अब क्या करें, right on right side, wrong on other side, तो यहाँ पे रेंट आपका हो जाएगा डेबिट कितने से, 2000 से, गोपाल हो जाएगा क्रेडिट कितने से, 1600 से, अपने अकाउंट अपने अमाउंट से, और बचा हुआ जो 400 रुपये है वो चला जाएगा सस्पेंस अकाउंट में, that is 400। So understood how we need to do these transactions. अब हम क्या करेंगे, वापस सस्पेंस अकाउंट बनाएंगे, ये हटाते हैं जो भी सस्पेंस की एंट्रीज है, 1 2 3 4, 4 सस्पेंस की एंट्रीज हैं, तो उसे हम सस्पेंस अकाउंट में डालेंगे and will get to know the difference. ठीक है, तो बराबर करते हैं उसको। Let's make suspense account, that the last part of this chapter now. अब हम बना रहे हैं क्या, रेक्टिफिकेशन से सस्पेंस अकाउंट। रेक्टिफिकेशन तो समझ आ गया आपको, है ना, account error, amount error, undercast, overcast, सब समझ में आ गया, बहुत प्रैक्टिस भी कर ली, आप भी करोगे और ज़्यादा बताना, कोई दिक्कत हो तो कोई बात नहीं। चलो अब सस्पेंस अकाउंट करते हैं। सबसे पहले सस्पेंस अकाउंट है यहाँ पर, कितना, सी क्रेडिट साइड पे है सस्पेंस, तो सस्पेंस के क्रेडिट साइड पे ही लिखेंगे हम। अगेन बाय, सामने दो अकाउंट है तो सामने दो है तो दोनों ही लिखे जाएंगे, ध्यान रखना है। बाय परचेजेस बाय सेल्स अकाउंट कितना? 500, 500। ये ध्यान रखना है, लेजर में पोस्टिंग के टाइम पे ध्यान रखना है। सामने दो अकाउंट है तो दोनों ही लिखे जाएंगे, सामने एक अकाउंट है तो एक ही लिखा जाएगा, वो आपके ऊपर होता है। नेक्स्ट, सस्पेंस वापस क्रेडिट में है, सामने एक ही अकाउंट है, सेकंड वाले में लिखेंगे बाय राम अकाउंट, कितना हुआ हमारा? 3300। नेक्स्ट, ये वाले में तो सस्पेंस है ही नहीं, यहाँ पे है, यहाँ सामने एक ही अकाउंट है। थर्ड वाले में अगेन क्रेडिट में है, बाय सेल्स अकाउंट, सामने सेल्स ही है, देखो सामने डेबिट में सेल्स ही है। कितना अमाउंट? अमाउंट अपना, अमाउंट अपना, नाम सामने वाले का ध्यान रखना है। सेम वे लास्ट में भी देखो सस्पेंस क्रेडिट में है, अगेन क्रेडिट में सामने एक ही नाम है, तो बाय रेंट। ये हमारी फोर्थ ट्रांजैक्शन है, not third. So here it is fifth one, last one, rent में कितना जाएगा? अगेन नाम सामने वाले का, अमाउंट अपना, अमाउंट अपना, लेजर पोस्टिंग में ध्यान रखना है ये, ठीक है। चलिए नाउ टोटल हियर इज कितना? 4300, 4300 प्लस 700, 5000 रुपीज। सो हियर इट इज 5000। यहाँ हम लिखेंगे बैलेंस ब्रॉड डाउन, जो ट्रायल बैलेंस से लेकर आया है, कितना? 5000। यहाँ पे 5000 लिख दिया एंड टोटल डन, ठीक है, इजी है। सब में सस्पेंस क्रेडिट में था, इसीलिए सारी क्रेडिट की एंट्री आई और इसे हमने बैलेंस कर दिया। अब हमारा खत्म हो चुका है Rectification of Error. कोई भी दिक्कत है प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करने से ही अकाउंट सॉल्व होता है। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा होगा। अब हम उसके बाद क्या करने वाले हैं, नया चैप्टर करने वाले हैं, इसको रिवाइज करना है, दोबारा देख लो एक बार अच्छे से, सारी एंट्री करते रहना।